प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल परिवार में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे Simple Interest, जिसकी चार क्लास पहले हो चुकी हैं, जिसमें हमने 32 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 33, मोहन एक बैंक में साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए पाँच सौ रुपये और तीन वर्ष के लिए छः सौ रुपये जमा करता है। दोनों पर कुल ब्याज एक सौ नब्बे रुपये प्राप्त हुआ। ब्याज की वार्षिक दर बताएं। भाई एक ही बैंक है, एक बैंक में अलग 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 दो राशि जमा करता है, पाँच सौ रुपये और छः सौ रुपये, एक चार वर्ष के लिए और एक तीन वर्ष के लिए। कुल ब्याज एक सौ नब्बे रुपये। तो ब्याज की वार्षिक दर पूछा गया है। तो देखो पी यानी प्रिंसिपल कितना है, देखो पहले कितना है पाँच सौ रुपये और दूसरा कितना है छः सौ रुपये। समय चार वर्ष के लिए पाँच सौ रुपये और तीन वर्ष के लिए छः सौ रुपये। तो हम क्या करेंगे, एक वर्ष का मूलधन निकाल लेंगे। एक वर्ष के लिए, एक वर्ष के लिए मूलधन या प्रिंसिपल एक वर्ष के लिए। भाई देखो पाँच सौ रुपये जमा करता चार वर्ष के लिए, हम चार से गुणा कर दें तो क्या हो जाएगा, पाँच सौ गुणा चार दो हज़ार रुपये। दो हज़ार रुपये क्या हो गया एक वर्ष के लिए। या तो आप पाँच सौ रुपये जमा कर दो चार वर्ष के लिए, एक ही बात है, या दो हज़ार रुपये जमा कर दो एक वर्ष के लिए, एक ही बात है। तो हमने एक वर्ष के लिए मूलधन बना लिया, कितना हो जाएगा दो हज़ार रुपये, और ये हो जाएगा छः सौ गुणा तीन अठारह सौ रुपये। ठीक है, ये एक वर्ष के लिए मूलधन हो गया। और एक वर्ष के लिए कुल मूलधन क्या हो जाएगा, इनको जोड़ दो, जोड़ेंगे तो तीन हज़ार आठ सौ रुपये। और एस आई Simple Interest क्या दे रखा है, एक सौ नब्बे रुपये प्राप्त हुआ। अब ब्याज की दर निकाल देंगे, रेट कैसे निकालेंगे देखो, कितना ब्याज है एक सौ नब्बे रुपये, किस पे है तीन हज़ार आठ सौ रुपये पे, प्रतिशत निकालना तो गुणा में सौ। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, उन्नीस से दस बार में, उन्नीस से दो बार में, दो से पाँच, यानी पाँच प्रतिशत वार्षिक है साधारण ब्याज की दर। Option B. Question number thirty four, दो विभिन्न बैंकों से पाँच सौ रुपये पे दो वर्ष में प्राप्त होने वाले साधारण ब्याजों का अंतर दो पॉइंट पाँच रुपये है, उनकी ब्याज के वार्षिक दरों का अंतर क्या होगा। दो बैंक है भाई और दोनों में प्रिंसिपल क्या है सेम है पाँच सौ रुपये। रेट हमें निकालना है, समय दे रखा है दो वर्ष और एसआई का डिफरेंस दे रखा है कितना है, एसआई का अंतर दो पॉइंट पाँच रुपये। ठीक है, ये दो वर्ष का है, दो वर्ष का एसआई का अंतर है, लिख लो दो वर्ष का एसआई का अंतर। और एक वर्ष का अंतर निकालेंगे, एक वर्ष का अंतर तो इसका आधा हो जाएगा भाई, क्योंकि साधारण ब्याज हर वर्ष समान रहता है तो इसका आधा हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक पॉइंट दो पाँच। ठीक है, एक वर्ष का निकाल लिया हम। अब इसको सिंपल प्रतिशत के तरीके से निकाल लेंगे। आर का मान हमें निकालना है तो कितना हो जाएगा, देखो ब्याज है एक पॉइंट दो पाँच रुपये, किस पे है पाँच सौ रुपये पे लिए, और प्रतिशत के लिए गुणा में सौ। ठीक है, और ये दशमलव हटाएंगे तो बटा में फिर सौ, सौ से सौ ये कैंसिल हो जाएगा। अब इसको देखो पच्चीस से भाग करेंगे तो पाँच बार में, और ये पच्चीस से बीस, फिर पाँच से एक बटा चार, तो रेट का अंतर कितना एक बटा चार। एक बटा चार को क्या लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव प्रतिशत। ठीक है, ये दर का अंतर होगा, option B. Question number thirty five, यदि मूलधन और पाँच वर्षों के साधारण ब्याज का अनुपात दस अनुपात तीन है तो ब्याज की दर क्या है। तो देखो क्या दे रखा है, मूलधन यानी पी और पाँच वर्ष का एस आई। ठीक है, पाँच वर्षों के साधारण ब्याज का अनुपात है ये, ये दस है तो पाँच वर्ष का एस आई कितना है तीन। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक वर्ष का एस आई निकाल लेंगे, एक वर्ष का एस आई, क्योंकि साधारण ब्याज हर वर्ष समान रहता है। तो पाँच वर्ष का कितना है तीन, एक वर्ष का हो जाएगा तीन बटा पाँच, यानी दस रुपये पे तीन बटा पाँच बढ़ जाता है। तो क्या निकालना हमें आर यानी रेट। ठीक है, यस कैपिटल से लिख लो। आर का मान क्या हो जाएगा, देखो कितना ब्याज है तीन बटा पाँच। अब एक वर्ष का निकाल रखा है तो सिंपल हम परसेंटेज के तरीके से निकाल देंगे इसको। तीन बटा पाँच बढ़ता है, कितने पे बढ़ता है दस पे, तो बटा में दस और प्रतिशत के लिए गुणा में सौ। जीरो से जीरो, पाँच से दो बार में तीन गुणा दो, दर कितनी हो जाएगी छः प्रतिशत वार्षिक। ठीक है, option A.
क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, एक व्यक्ति कोई धनराशि पाँच वर्ष के लिए उधार देता है, मूलधन व प्राप्त साधारण ब्याज का अनुपात पाँच अनुपात दो है, तो मूलधन व ब्याज दर का अनुपात ज्ञात कीजिए। भाई मूलधन और ब्याज दर का अनुपात ज्ञात करना है आपकी बार। तो देखो मूलधन क्या दे रखा है, पाँच अनुपात दो, यानी मूलधन पाँच है तो साधारण ब्याज दो, यानी वो राशि है पाँच रुपये। आर का मान हमें निकालना है, समय कितना है पाँच वर्ष, और पाँच वर्ष का एस आई कितना हो जाएगा, दे रखा है ना भाई पाँच अनुपात दो, यानी पाँच है प्रिंसिपल और एस आई कितना है दो, ये क्वेश्चन में दे रखा है। एक वर्ष का ब्याज निकालेंगे, एक वर्ष का एस आई, एक वर्ष का एस आई कितना हो जाएगा, देखो ये पाँच वर्ष का है, एक वर्ष का हो जाएगा दो बट्टा पाँच। हमें रेशियो निकालना है, इसलिए क्या करेंगे भाई, आर हमेशा आर प्रतिशत मतलब क्या भाई, सौ पे कितना ब्याज लगता है, तो पहले हम इस राशि को सौ बना लेते हैं ताकि आगे कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। तो हमने इसको बीस से गुणा कर दिया, कितना हो जाएगा ये सौ। अब गणना सौ पे हो जाएगी, ठीक है। अब देखो रेशियो कितना है, सॉरी एस आई कितना है दो बटा पाँच, कितने वर्ष का, एक वर्ष का, और किस पे था ये पाँच रुपये पे, लेकिन हमने ये कितना बना दिया था सौ, यानी बीस गुणा कर दिया, तो ब्याज भी क्या हो जाएगा बीस गुणा पाँच से चार, चार गुणा दो आठ, ब्याज कितना हो गया आठ, यानी सौ पे आठ बढ़ गया, इसका मतलब रेट कितनी है आठ प्रतिशत, ठीक है। तो इसका रेशियो निकालना था पी का और आर का, तो सौ अनुपात आठ, चार से पच्चीस और चार से दो, पच्चीस अनुपात दो, एक ही बात है, ऐसे लिख लो या पहले रेट निकालोगे कितनी आएगी आठ प्रतिशत। आठ प्रतिशत का मतलब क्या है भाई, आठ बटा सौ, यानी सौ रुपये पे आठ ब्याज लगता है। फिर बात वही आ गई सौ और आठ, कैसे भी लिख लो इसको, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा option D. Question number thirty seven, किस वार्षिक प्रतिशत की दर से किस राशि का, किसी राशि का दस वर्षों का साधारण ब्याज मूलधन का दो बटा पाँच होगा। मैंने क्या बताया था, मूलधन का दो बटा पाँच होगा। तुलना वाली राशि हमेशा नीचे मिलती है और तुलना वाली राशि का पता क्या चलेगा, उसके साथ में का, की या से मिलेगा। देखो मूलधन का दो बटा पाँच, यानी तुलना मूलधन से की जा रही है प्रिंसिपल से, तो तुलना वाली राशि हमेशा नीचे, तो क्या हो जाएगी पाँच, यानी प्रिंसिपल मूलधन क्या है पाँच और ऊपर क्या है ये दस वर्षों का साधारण ब्याज, यानी ये क्या है एस आई, ठीक है। अब सिंपल क्वेश्चन बन गया ये। देखो मूलधन दे रखा है पाँच, रेट हमें निकालना है, समय क्या दे रखा है दस वर्ष, और एस आई क्या हो जाएगा दो। कितने वर्ष का ही? दस वर्ष का। तो एक वर्ष का एस आई कितना हो जाएगा एक वर्ष का? भाई दस वर्ष का कितना है दो, एक वर्ष का दो बटा दस। कितने रुपए पे ये? पाँच रुपये पे। हमें दर प्रतिशत निकालना है, इसलिए क्या करेंगे, इसको पहले ही सौ बना लो, जो भी ब्याज आएगा वो दर प्रतिशत आ जाएगा। तो देखो इसको बीस से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये सौ, सौ आ जाएगा ना मूलधन, यानी मूलधन को हमने बीस गुणा कर दिया तो ब्याज भी क्या हो जाएगा बीस गुणा, जीरो से जीरो कैंसिल, कितना आ गया चार, और सौ के ऊपर चार ब्याज है, इसका मतलब दर कितनी है चार प्रतिशत। ठीक है, आर का मान क्या आ जाएगा चार प्रतिशत वार्षिक। ठीक है, option A. Question number thirty eight, कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से बारह वर्षों में दोगुनी हो जाती है, ब्याज की वार्षिक दर बताएं। देखो भाई, एक मान लो या सौ मान लो, एक ही बात है, चलो हमने एक ही मान लिया, वो राशि एक थी यानी मूलधन एक। तो देखो बारह वर्ष में समय कितना है बारह वर्ष, दर हमें निकालना है यानी आर प्रतिशत, एस आई कितना हो जाएगा, वो राशि दोगुनी हो जाती है, अमाउंट क्या हो जाता है भाई दो, एक से दो, यानी मूलधन एक तो मिश्रधन दो, तो एस आई कितना हो जाएगा एक। ठीक है, एक कितने वर्ष का ये बारह वर्ष का, तो एक वर्ष का एस आई निकाल लेंगे, एक वर्ष का एस आई, क्योंकि ये कितने वर्ष का है बारह वर्ष का, क्योंकि बारह वर्ष में दोगुनी होती है, तो एक वर्ष का कितना हो जाएगा एक बटा बारह। ठीक है, अब निकालना क्या हमें आर प्रतिशत, तो देखो आर का मान, ब्याज कितना है एक बटा बारह, मूलधन किस पे बढ़ता है ये एक पे, तो गुणा में एक, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, सौ बटा बारह, इसको कैंसिल करेंगे चार से पच्चीस और चार से तीन, पच्चीस बटा तीन, आठ सही एक बटा तीन प्रतिशत वार्षिक। देखो और सौ मानते तो क्या हो जाता, देखो यहाँ पे सौ और यहाँ पे क्या आता, यहाँ पे भी सौ और यहाँ पे सौ बटा बारह, सौ पे कितना बढ़ जाता है ब्याज, देखो देख लो दूसरा तरीका, यदि हम यहाँ पे सौ मानते, यहाँ पे सौ, तो एस आई कितना हो जाता, यानी मिश्रधन दोगुना हो जाता है, तो एस आई कितना हो जाएगा सौ। कितने वर्ष का ये बारह वर्ष का, एक वर्ष का निकालेंगे तो बारह से भाग दे दो, सौ बटा बारह, ठीक है, यानी सौ पे सौ बटा बारह प्रति सौ बटा बारह ब्याज है, तो दर कितनी हो जाएगी, इसी का प्रतिशत निकाल दो। ठीक है, कुछ नहीं करना, सौ मानेंगे तो चार से कैंसिल करेंगे पच्चीस, चार से तीन, पच्चीस बटा तीन क्या हो जाता है ब्याज, किस पे, सौ पे, सौ पे बढ़ता है तो ये अपने आप में दर ही हो जाएगी आठ से एक बटा तीन प्रतिशत। सौ मानोगे तो सिंपल ऐसे हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आठ से एक बटा तीन प्रतिशत, option C. Question number thirty nine, कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से एक बटा चार वर्ष में स्वयं का इकतालीस बटा चालीस हो जाती है, वार्षिक ब्याज दर है इकतालीस बटा चालीस हो जाती है। देखो भाई, पहले तो आपको पता होना चाहिए क्या क्या है ये इकतालीस बटा चालीस क्या लिखा है, कोई धनराशि यानी मूलधन साधारण ब्याज की दर से एक बटा चार वर्ष में स्वयं का इकतालीस बटा चालीस, ये तुलना किससे की जा रही है, उस राशि से की जा रही है जो राशि थी प्रारंभ में, तो स्वयं का तुलना वाली राशि कहाँ मिलेगी, नीचे, यानी वो राशि ये है, यानी मूलधन ये है, मूलधन यानी प्रिंसिपल। ठीक है, इकतालीस बटा चालीस हो जाती है, हो जाना मतलब ब्याज जुड़ के उसमें इतनी हो जाती है, तो ये क्या है, मिश्रधन यानी अमाउंट। ठीक है, तो अब देखो मूलधन है चालीस, आर का मान हमें निकालना है, समय कितना है एक बटा चार वर्ष, अमाउंट दे रखा है, ए से लिख लो मिश्रधन कितना हो जाता है भाई इकतालीस, तो एस आई कितना हो जाएगा, कोई राशि चालीस है और ब्याज जुड़ के कितनी होगी इकतालीस, तो साधारण ब्याज कितना है एक। ठीक है, कितने वर्ष का है ये, एक बटा चार वर्ष का, तो एक वर्ष का एस आई निकाल लो, एक वर्ष का एस आई, क्योंकि ये कितना है, थोड़ा इस साइड लिख लो, ये एक बटा चार वर्ष का है, एक वर्ष का निकालेंगे तो इससे भाग दे देंगे बटा में एक और ये चार ऊपर चला जाएगा, नहीं ब्याज कितना आया चार, हमें निकालना भी आर का मान, तो कितना हो जाएगा देखो, एक वर्ष का ब्याज कितना है चार, इसको सोल्व करेंगे चार ही आएगा ना, किस पे बढ़ता है ये चालीस रुपये पे, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, जीरो से जीरो, चार से चार, यानी दर है दस प्रतिशत। ठीक है, option B. Question number forty, किसी धनराशि पर किसी वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज मूलधन का सोलह बटा पच्चीस है, यदि ब्याज दर प्रतिशत तथा वर्षों की संख्या बराबर हो तो ब्याज की दर होगी। भाई न तो इसमें हमने दर दे रखा और न ही समय दे रखा, क्या बता रखा है दोनों बराबर है, भाई संख्यात्मक मान दोनों का बराबर है, भाई जितने प्रतिशत दर है उतने वर्ष हैं, ठीक है, समय, तो ब्याज दर होगी। तो देखो कैसे सोल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। शुरू में क्या दे रखा है सोलह बटा पच्चीस, हमें संख्या ये मिली, तो इसका क्या मतलब है देखो, वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज मूलधन का सोलह बटा पाँच है। तुलना किससे की जा रही है? मूलधन से, प्रिंसिपल से। तुलना वाली राशि हमेशा नीचे मिलेगी, यानी ये क्या है? मूलधन, यानी पी, प्रिंसिपल। क्या हो जाएगा ये? प्रिंसिपल। साधारण ब्याज मूलधन का सोलह बटा पच्चीस है, यानी ये क्या है? साधारण ब्याज, यानी एस आई। ठीक है, अब सिंपल क्वेश्चन का लिखूं, यानी पच्चीस रुपये थे, समय और दर दोनों क्या है? बराबर है, यानी ये एक्स है प्रतिशत, तो ये भी क्या है? एक्स वर्ष। ठीक है, दे नहीं रखा, नहीं ये दे रखा, नहीं ये दे रखा, लेकिन दोनों बराबर हैं, तो ये एक्स प्रतिशत, ये एक्स वर्ष मान लिया हमने। ठीक है, तो एस आई कितना है? सोलह। ठीक है, सोलह रुपये, दोनों बराबर है। तो कैसे करेंगे? देखो शुरू में मैंने एक फॉर्मूला बताया था जो कब से पढ़ते आ रहे हैं आप, क्लास टाइम से, स्कूल टाइम से। देखो साधारण ब्याज गुणा सौ, यानी एस आई गुणा सौ बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय। ठीक है, यह एक ही बात है, ऐसे लिख लो, मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ, एक ही बात है। ठीक है, तो एस आई का मान क्या दे रखा है हमारे पास? सोलह। मूलधन गुणा दर गुणा समय, मूलधन क्या है? पच्चीस, दर गुणा समय, दर क्या है? एक्स और समय एक्स, एक्स गुणा एक्स क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वेयर। ठीक है, दोनों की गुणा कर दी मैंने इनकी, मूलधन गुणा दर गुणा समय, दोनों की गुणा कर के लिख दी पहले एक्स स्क्वेयर। ठीक है, हमें एक्स का मान निकालना, तो कैसे निकालेंगे? पच्चीस से कैंसिल करो, कितना हो जाएगा? चार, सोलह गुणा चार चौंसठ, एक्स स्क्वेयर बराबर चौंसठ, और एक्स का मान निकालेंगे तो चौंसठ का वर्गमूल निकाल दो, कितना आ जाएगा? आठ। अब क्या पूछा है? ब्याज की दर, तो ब्याज का दर क्या है? एक्स प्रतिशत, तो एक्स का मान हमारा आठ, तो दर क्या हो जाएगी? आर बराबर आठ प्रतिशत, और समय निकालना हो तो क्या हो जाएगा? आठ वर्ष। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा option D. Question number forty one, एक व्यक्ति ने ब्याज की दर जितने प्रतिशत वार्षिक थी उतने ही वर्ष के लिए आठ सौ रुपये ऋण लिया। यदि उसने कुल ऋण की अदाय-, अदायगी के रूप में एक हज़ार रुपये अदा किए तो बताएं कि उसने कितने समय तक रुपयों का उपयोग किया। इस क्वेश्चन को सोल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।